एलपी टेकनिसियान सीवीटी टू की तयारी के लिए इस चाइनल को सब्सक्राइब करें हवाशे नमी को अवशोशित करने के बाद सिलिकॉन जेल का रंग क्या होगा ए नीला, बी भुड़ा, सी वाइलेट, डी गुलावी, सही जवाब है डी गुलावी बड़ता मान टांस्फर्मर का मुल्यांकन माध्मिक करंट का मानक मुल्य है A. 2 A. B. 3 A. C. 5 A. D. 10 A. शही उत्तर है C. 5 A. एक सो के भी ए 24 वोल्ट, बाई 24 वोल्ट, पचास अटर्ट टांस्फर्मर का 300 टर्न है माध्मिक वक्र पर एक परतिस्द गुमाब की बारी में संख्या की गन्ना होगी A. 15 टर्न, B. 18 टर्न, C. 24 टर्न, D. 3000 टर्न, सही उत्तर है D. 3000 टर्न टांस्फर्मर का पुर्न, लोड लोह नुक्सान 1000 वाट है, आधे लोड पर लोह नुक्सान हो जाएगा A. 125 वाट, B. 250 वाट, C. 500 वाट, D. 1000 वाट, सही उत्तर है D. 1000 वाट किस शामागरी शे टांस्फर्मर के कोर का निर्मान होता है A. सिलकन लोह इस्पात, B. मिर्दुल इस्टील लोह, C. कार्बन इस्टील लोह, D. पिग आयरन इस्टील सही उत्तर है A. सिलकन लोह इस्पात एकल चरन टांस्फर्मर के इन्पुट पक्च को कहा जाता है A. माधमिक पक्च, B. मुखे रूप पक्च, C. उच बोल्टेज पक्च, D. कम बोल्टेज पक्च सही उत्तर है B. मुखे रूप पक्च जब प्राथमिक और माधमिक बोल्टेज एक ही वाइनिंग चे प्राप्त हो रहे है उच टांस्फर्मर को कहा जाता है A. टू वाइनिंग टांस्फर्मर B. ओटो टांस्फर्मर C. रिंग टाइक टांस्फर्मर D. आईसोलेशन टांस्फर्मर टांसफर्मर के ब्रीदर में परियोग होने वाला ताजा सिलका जेल किस रंग का होता है ए नीला, बी सफेद, सी हरा, डी बैगनी करेक्ट उत्तर है बी सफेद एक विदी जो सौके भी है तक के कम चमता वाले वित्रन टांसफर्मर को ठंडा करने के लिए आमतवार पर अपनाई जाती है A. तेल विस्पोटक सितलन विदी B. हवा विस्पोटक सितलन विदी C. बल पुर्न परिशन चरन तेल ठंडा विदी D. परकिर्ती हवा सितलन बिदी सही उत्तर है D. परकिर्ती हवा सितलन बिदी ओटो टांस्फर्मर का अनुप्रियोग क्या है A. स्रिंकला लाइन बुस्टर B. बानीजिक भवनू C. एलिमिन्टर्स D. टोंक परिक्छक सही उत्तर है A. स्रिंकला लाइन बुष्टर एक के विए 240 वोल्ट वाई 120 वोल्ट एकल चरण टांसफर्मर करंट की गन्ना लोब वोल्टेज साइड में किजिए A. 4.16 A. B. 14.72 A. C. 18.33 A. D. 19.12 A. सही उत्तर C. 18.33 A. दो बैंडिंग टांसफर्मर में लोड आउट्पुट साइड के रूप में जाना जाता है A. प्रात्मिक पक्च B. माध्मिक पक्च C. कम बोल्टेज की और D. उच बोल्टेज की और सही उत्तर है B. माध्मिक पक्च एक के भी हैं दूसर चालिस बोल्ट वाएक सो बीस बोल्ट एकल फेज टांसफर्मर का पूरा लोड करन 0.8 P. पर क्या होगा A. 8.33 A. B. 16.64 A. C. 4.14 A. D. 3.33 A. जब दो टांसफर्मर समांतर कर्म में काम कर रहे हैं तो वे किस के अधार पर लोड बाटेंगे A. लिकेज रियक्टेंस B. चुम्बकिय धारा C. परती इकाई परती बाधा D. के वी ए रेटिंग सही उत्तर है D. के वी ए रेटिंग अधिक छमता के दोरान टांसफर्मर में तामर छती 1000 वाट है तो आईरन लॉस क्या होगा A. 1200 Watt B. 1000 Watt C. 900 Watt D. 800 Watt सही उत्तर है B. 1000 Watt एक टांसफर्मर में रहत देने के लिए A. बक्र को ठंडी हवा परदान करते रहना चाहिए B. टैंक में नमी के परवा में पकर के रखना चाहिए C. टैंक में तेल अस्तर को नियंतरन में रखना चाहिए D. टांसफर्मर में तेल को फिल्टर करते रहना चाहिए सही उतर B. टेंक में नमी के परवाह में पकर के रखना चाहिए एक टांसफर्मर के ओल्डे छमता की गन्ना के लिए पूरे दीन के दोरान खपत बिजली उत्पाद निकाई क्या है A. KVA-YH B. KVA-H KW-YH D. KW-H सही उतर D. KW-H Digital यंत्रों में बैदुत राश्यों को अंको को दर्शाने हित्व लगी होती है A. डिस्पले B. डिजिटल डिस्पले C. एलेक्टोनिक डिस्पले D. एलेक्टोनिक डिजिटल डिस्पले यूनिट सही उतर है A. डिस्पले जलते हुए लैंप का परिपत कहलाता है A. बंद परिपत B. खुला परिपत C. सौट परिपत D. लोकेज परिपत सही तर है A. बंद परिपत निम्न में परिपत का घटा कोन सा है A. सपलाई शुरूत B. सुरक्षा युक्ती C. उभोक्ता युक्ती D. सभी सही है सही उत्तर है D. सभी सही है